नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Facts for prelims आज हम डिस्कस करेंगे American Barn owl के बारे में। देखिए दोस्तों, रिसेंटली बिहार के सुपौल में एक American Barn owl spot हुआ था। बिहार के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने इसे रेस्क्यू भी किया है। तो एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट हो गया। तो American Barn owl के बारे में बेसिक डिटेल्स जानने की कोशिश करेंगे। देखिए दोस्तों, वैसे American Barn owl आपको generally United States of America, England and parts of European countries में दिखेगा। ये इंडिया में रेयरली साइट होता है, इसलिए ये न्यूज़ में आया है। अब दोस्तों Barn owl के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। इससे पहले आउल्स के बारे में कुछ जनरल फैक्ट्स मैं आपको बताना चाहता हूँ। हिंदी में इसे उल्लू बोलते हैं। आपको शायद पता होगा, उल्लू अपना गर्दन 270 डिग्री तक घुमा सकता है, 135 डिग्री लेफ्ट एंड 135 डिग्री राइट। ये रात को ज़्यादा एक्टिव रहता है। कई लोग ये सोचते हैं उल्लुओं को दिन में दिखते नहीं है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं इनकी आंखों में, बस इनकी आंखों की एक स्पेशलिटी है, वो ये है इनकी आंखों में जो प्यूपल है, प्यूपल आपको पता होगा, हमारी आंखों में जो ब्लैक कलर का पोर्शन है इसे प्यूपल बोलते हैं। कई लोगों में इसका कलर थोड़ा सा चेंज भी हो जाता है, आप ब्लू आइज करके सुना होगा, किसी का थोड़ा सा ग्रे कलर हो जाता है। आप देखिए इनकी जो प्यूपल की स्पेशलिटी ये है दोस्तों, ये लाइट के हिसाब से अपना साइज मैनेज नहीं कर पाता है। देखिए नॉर्मल ह्यूमन बीइंग्स में या फिर एनिमल्स या बर्ड्स में प्यूपल साइज एक्सपैंड या कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ऑटोमेटिकली। जब ज़्यादा लाइट होता है तब प्यूपल जो है कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, जब लाइट की अवेलेबिलिटी कम है तो ये एक्सपैंड हो जाता है। किस लिए? अच्छा सा दिखने के लिए। पर उल्लुओं में क्या है, ये जो प्यूपल है इसकी साइज सेम रहता है, जिसकी वजह से ज़्यादा लाइट आने से बेसिकली दिन में इनको दिक्कत होता है, इसलिए ये अपनी आंखें बंद करके रखता है। तो कई लोग ये सोचते हैं इनको दिन में दिखते नहीं है, पर एक्चुअल बात यह है इनको दिन में दिखते भी है और ये काफ़ी विजिलेंट भी रहते हैं। अब हम Barn owl के बारे में डिस्कस करते हैं। Barn owl is nocturnal for most of its range. Nocturnal मतलब एक्टिव एट नाइट, रात को ज़्यादा एक्टिव रहता है। हाउएवर ग्रेट ब्रिटेन में and in some Pacific islands they also hunts by day, दिन में भी ये हंटिंग करते हैं। और इनके फेवरेट फूड रैट्स है, चूहे या फिर रोडेंट्स है, जो छोटे छोटे चूहे होते हैं ना दोस्तों, इन्हें रोडेंट्स बोलते हैं। अब they are a medium sized pale coloured having long wings and a short and squarish tail. Structure आप इधर देख ही सकते हो। स्पेशलिटी ये है दोस्तों, इनकी जो विंग्स है वो काफ़ी बड़ा है। टिपिकल विंग स्पैन 80 से लेकर 95 सेंटीमीटर तक होता है। अब इनकी ब्रीडिंग कब होता है? ट्रॉपिकल रीजन्स में एनी टाइम ऑफ ईयर ये ब्रीडिंग करते हैं, and in the regions of distinct wet and dry season egg laying generally takes place during dry season. ठीक है, ट्रॉपिकल रीजन्स को छोड़ के जहां वेट एंड ड्राई सीजन है उधर ये ड्राई सीजन में ब्रीडिंग करते हैं।
अब दोस्तों where are they found? As the name indicates they are generally found in United States of America. पर देखिए दोस्तों, they are distributed in Indian subcontinent also, Australia, Africa, Europe, South East Asia, Middle East, Europe, North America, South America and even in Caribbean islands. मतलब आपको ज़्यादातर सारे कॉन्टिनेंट्स में ये दिखाई देगा, पर generally United States of America में ये दिखते हैं, इसलिए इसका नाम American Barn owl है। ये कोल्ड क्लाइमेट में रहना पसंद करते हैं और इस टाइम पर बेसिकली ये दिसंबर जनवरी के महीने पर ये इंडिया की तरफ माइग्रेट करते हैं। इधर ब्रीडिंग करने के बाद अपने बच्चों के साथ ये वापस चले जाते हैं जहाँ से आए थे। And International Union of Conservation of Nature के रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न में लिस्टेड है, मतलब इनकी पॉपुलेशन में कुछ डिक्लाइन नहीं हो रहा है, कोई थ्रेट नहीं है। And Indian Wildlife Protection Act 1972 के अंडर शेड्यूल 4 में है, मतलब लीस्ट प्रायोरिटी है। अब दोस्तों ये देखिए, करीब एक साल पहले एक न्यूज़ आया था, Lakshadweep islands to have more Kerala barn owls to kill rats. इधर American Barn owls की बात नहीं हो रही है, ध्यान दीजिएगा, केरला Barn owls की बात हो रही है। एक रिलेटेड न्यूज़ है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अब देखिए दोस्तों, आप सबको पता है लक्षद्वीप में काफ़ी कोकोनट प्लांटेशन है और लक्षद्वीप में जो कोकोनट प्लांटेशन है वो रैट्स एंड रोडेंट से परेशान थे। अब लक्षद्वीप में क्या है ना दोस्तों, ऑर्गेनिक फार्मिंग फॉलो होता है, केमिकल पेस्टिसाइड्स एंड फर्टिलाइजर्स का यूसेज कम होता है, तो इसलिए नेचुरली इस रैट्स एंड रोडेंट्स को कम करने के लिए या फिर मारने के लिए केरला से कई सारे Barn owls को ट्रांसलोकेट किया था लक्षद्वीप में, और ये प्रोजेक्ट काफ़ी हद तक सक्सेसफुल भी हुआ था। और 2020 में भी ये किया था, 2019 में भी ये किया था। तो इस तरह एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, इसलिए मैंने ये न्यूज़ इधर इंक्लूड किया। अब दोस्तों फाइनली Barn owl के बारे में और भी कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है। Barn owl is respected as the acolyte of the goddess Chamunda in Karnataka. देखिए कर्नाटका में गॉडेस चामुंडा का एकोलाइट मानते हैं Barn owl को। एकोलाइट मतलब हेल्पर, फॉलोअर आप बोल सकते हो। एंड बंगाल में it is revered as the carrier of Lakshmi, the deity of wealth. देखिए लक्ष्मी देवी का कैरियर, वाहन मानते हैं Barn owl को बंगाल में। एंड इंडिया में many people purchase it during Diwali. Diwali के टाइम पर इसे परचेज भी करते हैं क्योंकि इसे गुड लक बर्ड मानते हैं and which is said to bring prosperity. And barn owls have been recruited instead of cats और rat snakes because the rats in Lakshadweep islands practically live on tree tops. ये मैंने आपको बताया था। देखिए लक्षद्वीप में क्या होता है, कोकोनट प्लांटेशंस में रैट्स एंड रोडेंट्स है, ये ट्री टॉप्स में रहते हैं, ऐसा नहीं नीचे रहते हैं। ये कोकोनट ट्रीज के टॉप में चढ़ जाता है और उधर बैठ के नारियल खाते हैं। तो इसे ख़त्म करने के लिए केरला से कई सारे Barn owls को ट्रांसलोकेट भी किया था। ये न्यूज़ मैंने आपको बता दिया। तो ठीक है, ये सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है Barn owls के बारे में। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको थोड़ा बहुत सीखने को मिला होगा American Barn owl and generally Barn owl के बारे में। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.